हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बैंगन का भरता। बैंगन को सब्जियों का राजा कहा जाता है। उसी राजा को आज हम पकाएँगे। इसके लिए हम सब्ज़ियाँ लेंगे, बैंगन, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, प्याज। बैंगन के अंदर छोटे छोटे कट लगाकर हम उसे चेक कर लेंगे कि वो ख़राब तो नहीं है। और अब उसे बैंगन को तेल लगाएँगे। तेल लगाने के बाद में हम मीडियम फ्लेम पे बैंगन को पकाएँगे। इसे कम से कम तीन मिनट पकने में लगते हैं। तीन मिनट में ये अच्छे से पककर तैयार हो जाएगा। वैसे ही उसे पानी में डाल देंगे। पानी में इसे ज़्यादा देर तक नहीं डालना है। हम सिर्फ़ आधे मिनट के लिए ही पानी में डालेंगे और इसे वापस बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकाल कर इसके छिलके उतार लेंगे। छिलके निकालने के बाद में इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। अब हमने जितने भी सब्ज़ियाँ कट करी थी, अब उसके लिए उसका हम तड़का लगाएँगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम होने के बाद में उसमें हम जीरा, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च डालकर पकाएँगे, जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे, इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को दो दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। अब टमाटर पक गए हैं तो इसमें हम मसाले डाल देंगे। हल्दी, लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर और आमचूर पाउडर डालकर इसे भी हम थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। ये दो मिनट में सारे मसाले पककर तैयार हो जाएँगे। अब हमने जो बैंगन मैश किया था वो बैंगन इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में इसे हम पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। इसमें मैंने कोई भी खड़े मसाले यूज़ नहीं किए हैं। तो अब हमारा बैंगन का भरता बनकर तैयार हो चुका है।